आज अच्छिए पर आपका एक वार कि यूटूप के चैनल पर आपका एक वार फिर चे मोस्ट विल्कम है आज हम आपके लिए लेकर क्या हैं Class 12 का Physics Chapter No.6 Electromagnetic Induction का Lecture No.12 ओके आज चीज़ी टॉपिक हमारी होगी Mutual Inductance आज चीज़ी टॉपिक हमारी क्या है Mutual Inductance इसकी ज़श्ट पिछले वाली टॉपिक हमारी क्या थी Self Inductance बट आज हम क्या पढ़ेंगे Mutual Inductance आज पढ़ेंगे आज की हमारी टॉपिक है Mutual Inductance इसकी हिंदी बताऊं तो होती है Anion या प्रेरण और जैस्ट इसके पीछे थोड़ा सा Recap अगर हम करें तो हमने पढ़ा था Self Inductance Self क्या होता था Shwap रेरण खुद से ही Motivate होना ठीक है न जैसे क्या था तो हमारे पास कोई Quail था और यहां पर हमारे पास प्राइमरी करेंट था जो की वरियेबल था Increase or Decrease कर रहा था अगर यह है जो करेंट है Increase कर रहा होगा ठीक है न तो इस Quail में Self Induction की वज़ा से एक ऐसी करेंट एक ऐसा करेंट मतलब की एक ऐसा करेंट उत्पन होता था Induce होता था जब इंडूस करेंट करते थे जो की अगर इंक्रीज कर रहा था तो यह वाला कहता था मैं इनको डिक्रीज करूंगा यानि की इंडूस करेंट इधर आपका बनता था ठीक है बड्स अगर मानलो हमारा प्राइमरी करेंट एक मतलब की इंडूस करेंट फिर हुँद तो यह क्या करता था कि आओ मैं पूर करोंगा यानि ही इन्डिवर करेंट टापका इदर ही बनता था ठीक यह ना तो सदुशन वगेपलिव निएम से लिए कि अगर इंक्रिच कर रहा होगा तो करेंट इनको decrease करेगा अगर प्राइमरी करेंट आपका decrease कर रहा होगा इंड्यूश करेगा सारी बाते पृष चापने देखेती और आज हमारा मुशुवल इंडॉक्तेंज अन्यों प्रेह प्रेहर नहीं पारश्परिक प्रेहर यहां पे कि तो कॉयल होंगे है और इसके जैस्ट पीछे हमने शिंगल है था बटा जम टू कौइल रखके बात करेंगे के बारे में दिस्ट के बारे में एंड इंडू स्भार्ण के बारे में चलो देखो मां दो हमारी पहली हुआ है ऐसे चला और यहाँ पे हमने एक कवायल और लगाया थोड़ाशा दूरी पर लगाधिया करेंट को माईपेगा है तू डिका हदेक। प्राइमरी प्राइमरी क्वाइल बोलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं सेकेंडरी क्वाइल एक प्राइमरी क्वाइल है और क्या सेकेंडरी क्वाइल प्राइमरी क्वाइल होता है और जो बगल में रखा हो का सेकेंडरी क्वाइल होता है चलिए प्राइमरी क्वाइल में हमने करन देना शु कर सकता है और क्या हो सकता है इंक्रीजी कर सकता है चलिया हम ने इंक्रीजिंग रहले लिया यहां पर करेंट लिया तो एक बात सूनो हमारी इसमें तो करेंट बनेगा बनेगा पूश करेगा करेगा चलो मालो करेंट ऐसे फ्लू हो रहा है तो एक अगर ऐसे फ्लू हो रहा है करेंट सभी क्वाइल है ना इस अभी क्वाइल है समें करेंट फ्लू हो रहा है और करेंट फ्लू होने की वजह से करेंट फ्लू होने की वज बनाएगा अगर अगर यहां देजी आए लिगा यह यह इन का इनका करन्ट यारा से ऐया चलिए तो कुछ ऐसे गुजरेंगा यह से ट्व लाइन और आप जानते हो कि अगर ऐसे कुछ गुजरे जाएगा से यह अच्छा आप जानते भी जल्ए तो गुजर रहा भुजरेगा बठते कि शुका चक्कर पुरा 갈ेगा इस बोवर नोगी पर रख़तक है कि शबुआ कर अगर ब्रहें लिए कि मिल दइस दा पूरा करता रहेगा गिके अगर किसी भी वाइर में लूप में फ्लो हो रहा है तो अपने अगल बगल एक मैटी फिल्ड क्रियेट करता है चुकि यह लूप है तो इसका हम जानते है डिरेक्शन क्या होगा ऐसे कुछ कुछ निकले गा ऐसे कुछ करंट यह बनेंद हैं से बढलेगी तो इनको सर्किल पूरा करें नहीं करेगी emnar और अब जान जरन है कि हमारा आई वर्य वर्य क्वल है तो प्रूटा का मैगनेटिक फिल्ड के ऴस क्वजह से क्या बना Magnetic Field बना अगर I increase कर रहा है तो Magnetic Field भी क्या करेगा Increase करेगा अगर आपका Current increase कर रहा है तो Magnetic Field इंक्रीज करेगा और Magnetic Field अगर increase कर रहा है तो That Time बिटा Flux increase करेगा Flux increase या फिर कह सकते हो कि Surfrust variable हो गया आपका और जब Flux variable हो गया तो आप जानते हो ना इस कौाइल में कौाइल में अगर फ्लक्स वरीवल होता तो उसमें क्या होता है एक इंडूश्ड उम्यव वनता है तो हम भूलेंगे सर यहां पे सेकेंड्री कौाइल में सारी घटनाय चल लहीं है primary में तो गोई राज हो होना है लेकिन इसकी वाज़़ा से secondary भी affected हो रहा है तो secondary में क्या हो रहा है एまだ लूह रहा है क्योंकि मैं इंक्रेश कर रहा है इंक्रेश कर रहा हो तो यह पांद लाइन पुजरेगा ना उसी को फ्लक्ष कहते हो सब किसके घठनाएचAndryidal की और secondary coil में अगर flux variable है तो secondary coil में क्या होगा एक induced EMF बनेगा induced EMF बनेगा और induced EMF बनेगा induced current बनेगा induced क्या बनेगा current बनेगा सारे कहानी बस नहीं है न कि वह जानी नहीं है ऐसा देखा गया कि गैली लूमीटर की सुई हिली भी तो प्राइमरी क्वाइल में अगर हम करेंट को इंक्रीज डिक्रीज करते हैं तो सेकेंडरी क्वाइल अंधिक फिल्ड जो टो एख्याइल है दिव चंडिव टू कारीज और मेंडेटिक फिल्ड बैक फ्लक्स चैंजिंग लग च्या होग इंदूस्ट किया खूल्ट इंदूस्ट करेंट आया इसी मिं जूटक बहने लगा इसे बोलते हैं मुच्व लिड़क अन्यूर्ड प्रिय दो क्वाइल हैं एक में करेंट इंक्रीज करेंगे दूसरे में खुद करेंट बहेगा इप वढ़ाई थोड़ी मजदार लग रही है न तो क्या बोलेंगे ड्यू टू करेंट अफ फ्राइमरी क्वाइल क्या ग्रेंट इन्द्रीचREE को इसके के वल्ए से इसमें क्या वनाकरेंट बर इंद्प करेंट करम करतां था बात है यहां से निकला यहां से आएगा इसको बढ़ाओगी लाइन बढ़ेंगे तो फ्लक्स बढ़ेगा फ्लक्स बढ़ेगा तो प्रामरी कॉइल में को बाइब करेंट बढ़े होगे फिल्ड रहा है तो इसमें भी हो रहा है यह पूरा तो अपना करेगा निकला यहां से यहां पर जाना चाहेगा इन इसको करेंगे अब टोडे बढ़े से पढ़े हो से पर दोव मैं होता था मुछू बोलं दो लोगों के साथ होता है अपना इसमें भी हो रहा है कि अंगी आ बना रहा है लेकिन भी बना रहा है इनकी वजह से टिक एगा इसको मिटा के चलता है तो चलो हन लेट्ट अपने पास एक क्वाइल है ठेक है एक क्वाईलिए आसे है और ऑर इमागु दूसरी क्वाईलं मेरे पास थिरिक है दूलव पास वास बहुत दूर नहीं है दूल स्यम्टार पास हाले संगी कोई बात नहीं तो अगर मैंने का चल्लो मैंने में इसमे एक कएट दीया फुर्छ पास पास कर लेते हैं ताकि आपको समझने में असानी हो में जया यहां पेमने कोईल का ट्रिक है तो यृतासान चीज़ बहूत कोटने शिसक sports कुछ नहीं होता का है मेरी क्वाईल और जो बेaurais बेटा और यूज में बनने वाला जांते हो इन जा करनेंट रहे हैं प्रांतमी क्वाइब है Neem जो हैं कैंड इतो है कर आख मन बनेल और इसमें करेंट फ्लो कर रहा है भी करेंट तो इसके वैसे बनेगा में कानस्टेनट हो ने आई इज कॉंस्टेंट इफ करेंट आई इज कॉंस्टेंट नू एनी फेनोमेना कोई घटना नहीं घटेगी सारा खिल विकार है आपका मैंने क्या बोला अगर अपका इकांश्टेंट है चार इंपियर लग दे ही रहे चाहरे है तो फिर कुछ नहीं बस देखते रहा मुझे आगी कुछ मिलने वाला नहीं है आपको बट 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 द्यान ने लिएगा अगर बट इफ और इसे आइवन बोलो प्रात्मी क्वाइल है प्राइमरी है तो इसे आइवन दो थोड़ा आगे परड़े माझा आएगा मैंने बोला इस आइवन इस वरी वल बट इफ और इस वरीवल तो ग्या होगा अगर आइवन आपका वरीवल है तो करेंट तो ही वेंड़ बनेगी ड़्यूंत तो ही फिल्ड बनेगी चलिए कुछ ऐसे आएगा इसे जाएगा इसे फिर पूरा करके ओवा रहा है यहां से पूरा करके अपना चक्र पूरा करेगा इसे कुछ कहो कि सर ऐसे आएगा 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 इसे को हुआ है प्लग है और इफ लोग है नों सर्कल पूरा करेंगे करेंगे कि आई-वन आधान, पत्क प्लोिय लगते हैं द७ाक लिग हुआ बॉल्ज हए है मैंने निकल ऑप बना मैंनी कि व tenía है खudर बना मैंने इवन कि व्या रिख्शों के वाए है और उल्छ हम को कावन मिले हमको magnetic field lines मिली magnetic field lines में इसे फ्लक्स करते हो आप और यह magnetic field line क्या कर रही है यह होकर जा रही है passes passes through secondary ऐसे टू लेख लो ठीक है ना secondary क्या करेगी इंक्रीज करेगी मैगनेटिक फिल्ल क्या करेगी इंक्रीज करेगी और अगर मैगनेटिक फिल्ल इंक्रीज करेगी तो आप कहो कि सर फ्लक्स इंक्रीज करेगा चलिए यही तक वात आने थे फ्लक्स इंक्रीज करेगा यानि कि फ्लक्स वरीबल हो गया किसी कौाइल में क्लोज लूप में तो उसमें एक इंद्यूस्ट इंमिफ बनता है और उसमें अगर क्लोज लूप है तो करेंट बहेगा अगर नहीं तो क्या होगा आधा फाइटू से रिप्रेज़न कर लोगे फाइट इन्ः करा फाइद या ने फिलक्स वरियवल कर यह कोफ सर्षक्ण्री में सेकन्री क्वाइल में एक एमार हम इन्डredit होगा एक इन्ड Consult code बनेगा और इंड 좋다 यहां पर आप अप्या बनेगा एक इंडी उउच्ट करेंट बनेगा ठीक आ है भानेगा देंक से बनेगारे लिए पंडेक वां मैं भूआत में बुछा कि हो ४स्ताह ओं तू कि इस शेकिंडरी-धॉड में इंडे विस क्यों हुआ डीओ-डीकरेंट आफ राइमरी क्वाइल कि र current variable है तभी बना हम जानते हैं कि जो current होता है मैक्टी फिल्ड बनाता है फिल्ड वरीबल होता है फ्लक्स वरीबल होता है फ्लक्स वरीबल होता है तो अब कोई रॉड हुआ तो उसके जो एक मतलब की होता है गर ने लगए स्यरों के क्रास्हुन house कि फोता बन जाता है और अगर करने लगता है लोग guitar करने सारी बाते जानते हो अब मैं बात कर्ता हूं उब इसमें कितने फ्लक्स गुजह αναला मुझे नहीं बता नहीं ना तो मैंने बोला कि अगर आएवन आफका को इंक्रेस कर र करेंगे तो फ्राइब करना करना यानि कि मैं शीदे-शीदे बोलों कि सेकेंड्री क्वाइल का जो टोटल फ्लक्स है कि बाफूशनल है करेंट मतलग ऑइवन के यानिकी प्राथमी क्वाइल में चूरेंट उसका प्रपूशनल अगर ज्यादा हुआ तो फ्लक्स जादा होगा या कि मैं लो मैंने क्या बोला कि तो डायेक्ली प्रपॉ став करेंट ऑप और प्रपोर्शनल को है pew करेंट प्रintendo का तो यहां पहुंगा टूटल ना इस इकॉल टू आएगा MI1 ओके यह हम क्या है कोफिशियन्ट अफ मुच्वल इंड़क्टेंस यह यहां पर मुच्वल इंड़क्टेंस इसे बोलते हैं और इसकी महत्र क्या होती है henry होती है caveat या बेबर पर और पाओगे फैलक्स का वेर हो जाएगा ऑपर phones यूनिट की बात करूं तो आप क्या कर सकते हो शर्ल या तो बेबर पर अमपियर बूल दो या तो क्या दो आफ हैनरी बोल दो capital H के वर कैणल हुब से होता है capital H होता है नो ने घ्र चलते हैं आगे चलते हैं इसको मिडा है या समझ में आगी है अपने आप लिखो बनाओ जो भी करना है अपने आप करो समझ में आने चाहिए का नहीं बस समझ में आपको आपको एक बात मैं और बताया दियों कि जैसे सेल्फ इंडेक्टेंस का कोफिशियंट एल था वेर ना तो फ्लक्स पर डिपेंड करता था नो तो करेंड पर डिपेंड करता था इसको भी बगल में लिख लो याम इज नाट डिपेंड्स अन फ्लक्स एंड करेंड इंसे इनका कोई मतलब नहीं इस ओनली डिपेंट आंड शेप और साइस पर डिपेंड करता है मुश्वल इंडक्टेंज भी दिखाऊंगा कैसे होता है प्रूब कराऊंगा वह भी बट इन दोनों पर कभी डिपेंड करेंगा जितना यह बढ़ेंगा इसे पाओगे क्या एम बराबरा पाओगे फाइटू टोटल अपान आईवन इसको दुगुना करोगे दुगुना ह फिर वही मिल गया आधा करोगे भी आधा हो जाया काट के फिर वही मिल जाया एक तो अब आपने देखा क्या इस्टूडेंट की फाइटू जो है ना टोटल याने कि सेकंडरी कॉयल का फ्लक्सिग को टू एम आईवन एम क्या है मुष्ण कोफिशियन्ट आफ मुच्वड टू क्या पींगया ना क्या बोलोगे कोफिशियन्ट आफ मुच्वड निटैंस अब टू क्वाइल जहां पर मुच्वड तो यह भात रही है तो यहां को ऐसी बोल सकते हो mutual inductance mutual inductance of two coils बोल सकते हो बड़े आराम से कोफिशियेंट आफ आगे लगा लो कोफिशियेंट आफ गुडांग टाइप होता है न कोफिशियेंट आफ मुच्वा इंडक्टेंस आफ टू क्वाइल ठीक है तो चलिए अच्छा एक बात जरा किया जाए कि secondary coil में कितना EMF induced होगा मैंने अच्छा आपने भी पढ़ा कि सेर हां EMF induced होगा सब जानगे बट कितना EMF induced होगा in secondary coil तो हम बोलेंगे भाई फैराडे लाँ बाई फैराडेज लाँ फैराडेज आपने क्या कहा था induced EMF इस इक्वाल टू माइनस डी फाई बाई डी टी विरोस्त कि नाथ यहाँ पर क्या लगता माइस लगता है चुकि हमको इटू निकाल ला इटू क्यों मैंने लिखा साइक्ट ड philosophically aig रे यहमेअस ओ सेक्वाइव निक्वाइव यहमेइव निक्तू मोईनस अख्या लीक्वाइव है क्या क्या अख्या क्या टूटल फ्लक्स लें एम क्या है आपका कॉंस्टेंट है तो इस इक्वल टू माइनस एम डी आई वन बाई डी एक खूबशूरस सा फार्मूला आपके पास हो गया फिर से एक बार तो सेकेंडरी कॉयल अगर प्राइमरी सेकेंडरी मुच्वल की बात आती है तो कोई पूछता है कि अगर प्राइम एकशिए कहली सेश्वल्क क्यारेंट केंडर है एम डी माई नाहिकी रीट और यह था रिर्ज कॉर्ण्ज अफ न मन काइंड काईना के आधा नो को भी डी सेक्वल यह सब्सक्रीक यह सब्सक्राइं आं अब तो यहीं तो यह और कुछ तोडिया प्राइमरी कॉाइल में चो परिवर्दन का जो दैर है अगुड़े माइनस का यम इस इक्वाल टू इटू होता है इसको अकर मैं केवल मान मान लिखूं तो इटू इसका मैगनेटिव एम डी आई वन बाई डी आई वन बाई डी यह भी पासकते हो आप बड़े आराम से पासकते हो शुत्र कहां पर यूज करना है कहां पर सब बाते जानते हो जब हात पाउन लगने लगेगा तो यह यूज कर लोगे यह नहीं लगेगा तो तुरंत उप तर पाजाओं तो चलो क्यों इसे मैं लिख शकते हैं कि एम इस इक्वाल टू इटू अपान डी आई वन भाई डी टी यह पूरा मौड में डाल दो कोई बात नहीं है ऐसे ही बन जाएगा अब यहां से हम एक चीज़ पाएंगे वह चीज़ क्या होगी definition of mutual inductance M definition पाएंगे MM का हम बुलेंगे definition of M definition of M बता दियो क्या होता भी यह definition of M क्या होता है तो अब मैं बता हो क्या होता है इफ लिख ध्यान से जेखना याद करने वाली कोई बात नहीं है आप बुलोगे इफ rate of change of current if the rate of change of current the rate of change of current in primary coil in primary coil चलो अभी छोड़ोता है आगे चलोता है मल वह आप से कह दू कि di1 by dt माल लो 1 ampere per second रहा हो चलो यान कि per second में 1 ampere की दर सी increase कर रहा हो प्लेस लगा इंक्रीज ही बता रहा होगा तो आप कहो कि शर M बराबर E2 आ जाएगा आएग नहीं आएगा वही मैं लिख रहा हो यहाँ पर if the rate of change of current in primary coil 1 ampere per second 1 ampere per second that time that time coefficient of mutual inductance of two coils coefficient of mutual inductance of two coil capital M is equal to is equal to बराबर होता है induced EMF in secondary coil induced EMF of secondary coil due to जो मतलब कि आप आगली सकते हो due to generate generate due to the current of primary coil इसमें में क्यों बना होगा क्योंकि प्राइमरी क्वाइल क्वाइल की बात हो रहे हैं कि प्राइमरी क्वाइल में अगर क्या होगा बराबर होता है secondary coil में induced EMF के अगर क्या हुआ rate of change of current in primary coil 1 ampere per second that time coefficient of mutual inductance of two coils M is equal to induced EMF in secondary coil या of secondary coil ठीक है मैंने क्या बोला अगर primary coil में rate of change 1 ampere per second का हो तो that time secondary coil में जो induced EMF होता है वह mutual inductance के बराबर होता है M के E2 is equal to EM हो जाएगा M का definition बने गया अब इसी पर वेश्ट कोई एक दो क्योशन कर लेते हैं ताकि आप पे क्लियर हो जाए फिर वीडियो क्लोश करते हैं इसको मिटाते हैं तो इस्टूडेंट एक आपके पास एक बढ़िया सा क्योशन है क्योशन के इसको आप कांसेप्ट बोल सकते हो एक अच्छा सा कॉंसेप्ट आपके सामने करना है इसको देखना है कहता क्या है तो क्योशन में लिखा है ओप हैंड कोफिशिएंट ऑफ मुश्या इंड़क्टन फार पेयर आफ उकसंटरीक क्वाइलि आपको इसकांसेंट्रिक वाइल एक वाइल आपका और यह का रवन डेजिया सका इनका सेंटर रेकिय है सनकंदरी हिंदियिंगिंगोलते हैं तो यह कहां सेंट्रिक वाइल बहुत बड़ा है और मैं आपको अभी फिल करा दूँ इतना बड़ा है कि आरवन वाले के लिए एक सेंटर की तरह है समझागाबाद को, आरवन वाला गर्ण आर फिल इतना बड़ा है, और ऐक जूम किया जाए तो कुछ इस तरह है अगर ऐसे यह आरवन है इतना चुटा कहीं आरवन के सेंटर की तरह भी है, इतना बड़ा, और इक बात और आपको आपकी मन में सचित कर दिया जाए अभी कराते हैं रुख जाओ पहले तरह की उश्ण देखते हैं कहता क्या है कि उश्ण तो बूलना है fine coefficient of mutual inductance for a pair of concentric coil चलिए concentric coil का फेयर है इसके लिए आपको बताना है mutual inductance कितना होएगा due to first two seconds या फिर due to second two first दोनों बाते हो सकती है वह ही मैं कह रहा था प्राइमरी क्वाइल आखशे जैना कि या पाहर वाला आउटर वाला है ना आउटर क्वायल है क्या प्राइमरी क्वाइल मैंने प्राइमरी क्वाइल क्या से फाशाना keeping current नहीं है क्या हो जैगा जो इनर – है जो इन वे वे asks खर्डाई गा सेकेंड्रे गोंस तो है हुआ गॉंचा आंट को ऐगा PR icon straks है कुछ यू कि आ पर लुक्षे कुछ बने का बनेगा आज्ट खोस्थ यह कुछ बनेगा घाट ञासे कुछ बनेगा और और सॉ जान लो अगर यही कर दूं बने का अगर वही करेंट है तो की थोड़ो अब उसकेंडरी इसमें अगर फ्लो कर रहा कि दिए तो जो अब यह कुछ देगा कुछ तो बनेगा बनेगा प्राइमरी वाला पाहर वाला है और सेकेंडरी वाला इनर वाला तो इसमें अगर करेंट पह रहा है तब जीतना मुचुआ इंडक्टेंस आएगा कोफिशेंट उनोच एंडक्टेंस ठीक है न बतलब की into टू टू बन इसकी वह साने की पहले में current फ्लो ऊरा है दूसरे में नहीं हो रहा है और अगर यही मैं current को दूसरी में दोड़ रहा है और इसमें नहीं दोड़ रहा है तब कितना होएगा मच्वाल इंडक्टेंज चाले जह पर गिए चाहिए प्रायमरी में करेंट पर आपका चाहिए सब्सक्राइब करेंट होना चाहिए इसमें बना इसके बराबर होगा क्योंकि आप जानते हो इंड्यूर्ट इम्या फीजिकल टू डी फाइवाई डीटी परिवरतन दे कुछ चैंजिंग इसी कि तो है फाइदे को अगर उतना ही करेंट रहेगा जितना इसमें इसमें मैं बन रहे है यह ही मैं इसमें जो और उसी है तो उतनता ही बनेगा क्योंकि परिवर्तन में नहीं क्रेएव तो में तो little यह प्राहँ मरी क्वाईल और इंदर्वाला प्राहँ वाहँ की वाइवन ऐसे वहाँ मैं घ्रां प्रायमरी क्वाईल में आई वा Beim find की वजह से संट को युवाईल में देखो एसे सुन लो आईवन की वजह से एक मैगनेटिक फिल्ड बनेगी एक लाइन बारी किस लिखा जाएगा प्राइमरी क्वाइल में करेंट आईवन की वजह से एक मैगनेटिक फिल्ड बनेगी किदर ऐसे बाहर की और आउटर यहां पे लिख लो हो आउटर बनेगी फिक्स है बनेगी यो तो मना बना तै्न और ये यह Main प्राइमरी क्वाइल के सेंटर पर बना प्राइमरी क्वाइल के सेंटर पर बना मेंगनेटिक फिल्ड भी बना मेंगनेटिक फिल्ड भी कितना होगा q2 इसका जो होएगा मैंगनेटिक फिल्ड इसके सेंटर का चलो यहां पर लिखो बढ़ी आसे कि मैगनेटिक फिल्ड है एट सेंटर इस इकल टू क्या हो जाएगा मू नॉट बाई टू इन टू आई कितना है पहले वाले में आई वन है और एक कितना है आर वन है और एक बात हो रहे है मैंने काना आर वन इज मुच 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 जैनल जनल बहुत बढ़ा है तो इसके सेंटर को यहां सकते हो यह बात याद रखेगा इसका सेंटर यह पूरा उन सकते हो यानिकि सेकेंडरी क्वाइल में मैंने इसकाक पूछा कितना बनेंगा मैंटीफिल्ट में मैंटीफिल को तो ले ही बनेगा आक आई बाञें तैंस सुक्तis आख好 energetic gives in secondary or magneticیا丁ट क्वाइल कितना हो जायगा वह दो सेंटर उसके सेंटर की तरह ही भी है करना म्यू नाट भाइट फूइंटर कि यह जाएगा रवन हो जाएगा इसका क्या मिलेगी हम को मेंथ पल्यां सेटोर की होगा यह चैनल की कि फ्लंक्स कितना होगा secondary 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 coil में flux कितना होगा secondary coil में total flux कितना होगा तो आपने पढ़ा है flux is equal to क्या होता है b into area पढ़े हो अभी तो यही पढ़ा गया है formula पीछे का पढ़ा गया है flux is equal to magnitude field into vector area चल यह कोई बात नहीं b की value कितनी आगए secondary में b कमान mu not by 2 into i1 by r1 और secondary का area कितना है student secondary का area कहोगे sir pi r2 का square है secondary का area है आपका और इनकी 20 का angle क्योंकि b यह कौश ठीटा होता है अब देखो जरा आपका magnitude field बाहर की हो रहा है और इसका vector area बाहर की हो रहा है that time इनकी 20 का angle 0 होएगा और का 0 की value 1 होती है इह हो गया हमारा secondary coil का total flux आ गया और अभी अभी just हम पीछे पढ़ के आ रहे है total flux in secondary coil due to primary coil पढ़ के हम लोग आ रहे हैं अभी अभी हम क्या जानते है किlicht secondary coil का total flux म Alter की बरावर होता है secondary coil का total flux म Alter के क्या होता है बरावर होता भी इन पढ़ के आ रहे है पेचे से पढ़ गाया हो ना कि प्रूब किया था कि करता है कि इसके पर डिपेंड करता है करता है एक हो गया पाई आए टू का स्कॉर्राइब यहीं होगा बिटा मुच्वाल इंड़क्टेंस अफ टू को अब अगर मालों इसमें करेंट को फ्लो कराते सब्सक्राइब करेंट को इसमें निकालते तो दिक्कते होती आसानी से मारा आप इसमें करेंट वरीयरल करन्त वरा करेंट हंसा इतना यह मतलब कि इसमें सब्सक्राइब करेंगे अगर सब्सक्राइब करेंगे तो एक और देखते हैं लाश्ट फिर वीडियो क्लोज करते हैं तो इस क्योशन में आप देख सकते हो करते हैं करते हैं करिखा की तो आपने इसको देखा आपकोलम इंड़क्टेंट्स होता है वह किवल सेक असफर करता है बढ़ने डीपेंड करता है उसके करेंट में करेंट क्या है इन सब बातों बेडिपेंड नहीं करता है इसको एक बिटार बताते है आपको तो हमारा अगला क्योचन है स्टुडेंट फाइंड एम फाइड टू लॉंग शॉलनाइड आपको बताना है याने की कोफिशेंट आप मुच्वाल इंडक्टन्स की वैलू बतानी है बूल रहे हैं कि आफ इक्वाल लेंद जिनकी लेंद्ट इक्वाल है प्लेस्ट वन इंसाइड अनदर मतलब कि जो की दूसरे के अंदर रखेंगे देखिए रहा ऐसे कुछ चलो इमानलो शॉलनाइड हमारा पहला वाला शॉलनाइड है सेमेरिया का है सब के एरिया से मैं जो भी क्वाइल देख रहे हैं और इसके अंदर इसके अंदर एक शॉल दुकल औनदे기는 चलों कि फिर दूसरे रहे हमारा अलोगा श्याले एक मेशन के सब्सक्रमान प्राली का लैंठ है और ऑदै की जो क्वाइला मानलो टेक है यह लेंथ है रडियस है और नमबर टॉंस आफ आफ और यूनिट लैंथ तो क्या बता रहा है कि प्राइमरी क्वाइल की बात कर रहा हूं आपका बनेगा इसे आप बोलोगे कि यह हो जाएगा इसका लेंथ मानलों है इसका रेडियस मानलों आइटू है और जो नमबर आफ लेंद नमबर अप्टर नाफ लेंथ है वह मानलों बिटापका एंड टू है ठीक है ना चलिए कोई बात नहीं प्राइमरी वाइल देखा सेगेंडूरी काल हमको निकालना है दोनों के लिए मुशुवा इंडक्टेंश जैनको फिशेंट दूफ मुशु वाल इंडक्टेंश फाइंड आउट करना है जानते हो कि यह बना दूंड कि सॉलेंड नाइट जया से उसकी स्के एक्षिस के सब्सक्राइब कर सकते हो यानिकी मैगनेटिक फील्ड डियू टू प्राइमरी प्राइमरी क्वाइल या फिस सोलेनाइड बोलो कितना बनेगा इसके अंदर बनता है बाहर तो बनता नहीं है अच्छा अपनी बाते सोचा होगा कि इसमें दोड़ा किसमें निकाले होते हैं ऐस प्राइमरी क्वाइल निकी प्राइमरी करें कि वाला है अच्छू की पहला वाला है तो यहां पर क्या हो जाएगा है कितना हो जाएगा कि यहां तक इना डी की विफ गज़ी है यहां पर लेकंड़ीस एकसि के लॉग मैं अब लीक सकते हो इसां यहां न न एकिस यहां दो यही मैंने फिल इनका है फोई शेकंडरी कोल का मैंने फिल्ड है इसे हम को सकते है we can say that we can say that magnetic field of secondary coil magnetic field of secondary coil mu not and I I why I am one चलिए आशा मैंने बगर पूशों कि secondary coil मेर्टी फिल्ड है तो flux वर्यब फलक्स भी परनेगा आई वरीब अवरीब बालोगा मैंटी फिल्ड बारिव तो फिल्ल दाइन वर्यब लगोंगे फिल्ल लाइन वरे बालोगे तो फिल्क्स वर्यब बालोगा में कितना घुजर रहा है तो फ्लक्स और क्या पढ़े हो और अएक्षिश के लॉंगर हमारा यह तो विक्टर एरिया भी ऐसे गोलकुलत्य जायगा ना कौस्ट की वैल्वन होती है वी कमान आपने पड़ा म्यूं नोट एनवण आइवन और एल्या कमान क्या हो जाएगा इसका एरिया डू बनेगा तो जाएगा पाई q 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 qq q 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 इसका एंटू लिखे हो ना एंटू नमबर अब टरन परिई लिएंथ होता यानि कि एंटू बराबर अगर टोटल लेह न हो अब बटर्फे क्या हो ज़ाएगा एल अरे भाई एक सेंटीमीटर है तो आप कहोगे शर यह सेंटीमेटर ने म्हालों 55 चैटर्न है तो दूसेंटीमेटर में इतना होगा तीन में कितना होगा 15 होगा चाली क्या हो है तो पांज होडा करें हो यह हई T है तो यम्तैन नहींग तो दों रहेगा पीलई कि तो टम यहीम longtime तो एक संटीमिट्र एंटर्ण दो सेन्टिमेटर डूएंट मीट्रण दूएं लित तो टुटल टरंड कितना ओजाएगा आप ऑगशर एल एंटरस्थ होत exploited not यहां पर कितना हो जाएगा एक चाहिए यहां से बोलू चाहिए लगाओ लेंद्ध में तो कितना हो जायगा है इसे कि इस कि मैंने बुलाए एक सेंटिमेटर में अगर और है तो दे जंटिमीटर में दो में डौन 3 सेंटिमीटर तो यहां पर आओगे की टोटल यहां पर मिल जाएगा आपको एंटु यह एंटु एल इंटु मू नॉट एन वन आई वन पाई आल टु का स्क्वाइल बढ़ियां से लिखोगे तो फाई टू टोटल कितना हो जाएगा बढ़िया से तो लिखाएगा चली और हम जानते हैं कि टोटल फ्लक्स आफ सेकेंडरी क्वाइल इस इक्वाइल टू एम इंटु करेंट अ प्राइम रिक्वाइल दोनों कोई आप कंपेर करा होगे तो एम आई वन इस इक्वाल टू एंटु यहल इंटु मू नॉट एन आई आई वन पाई आई आई वन कैंसिल और क्या आप आऊगे मू नॉट आगे लगा लिए मू नॉट एन वन एन टु इंटु एल पाई आई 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 टु का स्क्वाइर ओके यहां पर भी आप क्या देख रहे हो कि ना तो आपका यहम ना तो फ्लक्स पर डिपेंड कर रहा त तो करेंट पर है कर रहा है euro टैक वाइल कर το K Poland पर यूरिय लेंथ का टरन से पर यूरिट लेंथ लैंथ का थर ऌतन से एक यूनिट लेंथ में टूर्ण है तो अगर इसके लंबाई टूटल मांदो यल है यल है तो यल में कितना हो जाएगा लन हो जाएगा यह हो गया हमारा इसके बाद कुछ नहीं अब मिलेंगे आप से अगले वीडियो में और होगा होगा इस चैप्टर का लास्ट वीडियो उसका नाम क्या होगा एसी जनरेटर हमको यह दिखाना तो है यहां पर कि यहम का मान ने आपका फ्लक्स या फिर करेंट पर डिपर नहीं करता हो आप देख चुके हो फिर मिलेंगे आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए आल दा बैस्ट